हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के इस प्लेटफॉर्म पर, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम chemistry का जो सेकंड चैप्टर है विद्युत रसायन, जिसमें से दो नंबर के ऑब्जेक्टिव आएंगे, उसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स देखेंगे। मैंने इस विद्युत रसायन को दो पार्ट में डिवाइड किया है, तो आज फर्स्ट पार्ट देखेंगे और जो बचा हुआ सेकंड पार्ट है वो हम कल देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है answer in one word or sentence, एक शब्द में उत्तर दीजिए। तो चलिए पहला क्वेश्चन है प्रबल विद्युत अपघट्य के दो उदाहरण दीजिए। Give two examples of strong electrolyte. Strong electrolyte क्या होता है आपको पता होना चाहिए। ऐसा इलेक्ट्रोलाइट जिसको अगर हम सॉल्यूशन में या वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो इजीली डिसॉल्व, इजीली आयनाइज हो जाता है और इसका आयनाइजेशन हंड्रेड परसेंट होता है। मतलब वे विद्युत अपघट्य जिनका आयनन लगभग सौ प्रतिशत होता है, हंड्रेड परसेंट आयनाइजेशन होता है, उनको हम बोलते हैं प्रबल विद्युत अपघट्य स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट। तो कोई भी अम्ल हो सकता है जैसे N A C L, H C L, लवण हो सकता है, अम्ल हो सकता है, कोई भी क्षार हो सकता है, ये सब प्रबल विद्युत अपघट्य स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, दुर्बल विद्युत अपघट्य के दो उदाहरण। तो वही बात है, वीक इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं, जिनका आयनाइजेशन बहुत कम होता है, नेग्लिजिबल होता है, बहुत ही कम अमाउंट जिनका आयनाइज होता है, जिनका आयनन बहुत कम होता है, उनको दुर्बल विद्युत अपघट्य कहा जाता है। और इनके दो एग्जाम्पल बोला है, तो एक तो है हमारा एसिटिक अम्ल, acetic acid C H three C O H, और दूसरा होता है N H four O H, N H four O H ammonium hydroxide. ये दोनों जो है ये दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं, वीक इलेक्ट्रोलाइट होते हैं और इनका आयनाइजेशन बहुत कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम। क्वेश्चन है विद्युत अपघटनी चालकता पर ताप का क्या प्रभाव होता है? What is the effect of temperature on electrolytic conductivity. जो इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टिविटी है वो टेम्परेचर राइज करने के साथ इंक्रीज होती है। फिर <coughs> बोल रहा हूँ, टेम्परेचर राइज करने के साथ इंक्रीज होती है, इसका मतलब है कि वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो विद्युत अपघटनी चालकता ताप बढ़ाने से बढ़ती है, इंक्रीज होती है। तो याद रखेंगे ताप अगर बढ़ाते हैं तो ताप बढ़ने के साथ बढ़ेगी चालकता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलरास के नियम का सूत्र लिखिए। कोलरास का जो लॉ है ये किसके लिए है? वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए। और कोलरास लॉ इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर मोलर कंडक्टिविटी जो होती है वो केटायन जो होते हैं उनकी इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर आयन कंडक्टिविटी और इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर एनायन की आयनिक कंडक्टिविटी के सम के इक्वल होती है। यहाँ पर अगर केटायन का नंबर एक्स है और एनायन का नंबर वाई है, then lambda M infinity is equal to X lambda cation के लिए infinity plus Y lambda anion infinity. इसी को हम इस टाइप से भी डिनोट कर सकते हैं, लैम्डा एम जीरो या not lambda not zero X, यहाँ भी आ जाएगा lambda naught cation plus Y lambda naught anion. ये कोलरास लॉ का फार्मूला है। नेक्स्ट है इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी का क्या फार्मूला है, और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी साथ में मोलर कंडक्टिविटी, दोनों कंडक्टिविटी के फार्मूले सेम होते हैं, थोड़ा सा डिफरेंस होता है, इसमें नॉर्मलिटी आती है और इसमें मोलरिटी आती है। तो अगर हम लैम्डा ई क्यू की बात करें तो lambda E Q is equal to K into one thousand, K गुणित एक हज़ार बटे एन बटे नॉर्मलता। तो lambda E Q is equal to K into one thousand by N होता है। इसी टाइप से लैम्डा एम की अगर वैल्यू की फाइंड <clears throat> बात करें मोलर कंडक्टिविटी, तो वो होगा K specific conductivity into one thousand divide by molarity. Next question हमारा है, what is the device in which electrical energy is converted into chemical energy. ऐसा कौन सा उपकरण है जिसमें विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में बदलती है? तो ये इलेक्ट्रोलिटिक सेल होता है, विद्युत अपघटनी सेल होता है। इलेक्ट्रोलिटिक सेल जो होता है उसमें हम करंट फ्लो कराते हैं और उसके फ्लो होने से क्या होता है, जो केमिकल, केमिकल जो रिएक्शन होती है वो कंप्लीट होती है। इसका मतलब है कि वहाँ पर electrical energy is converted into chemical energy. Next question हमारा है, सेल के दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच विभवांतर जिसके कारण सेल में धारा बहती है उसे क्या कहते हैं? What is the potential difference between the two electrodes of a cell due to which electric current flow is flow in the cell called? तो करंट जिस डिफरेंस के कारण फ्लो होता है उसको हम बोलते हैं EMF of cell, EMF of cell. तो ईएमएफ ऑफ सेल होता है, केवल ईएमएफ भी हम राइट कर सकते हैं और इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो ईएमएफ ऑफ सेल के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, किसी भी सेल में करंट का फ्लो करा सकते हैं। नेक्स्ट है, किसी धातु के इलेक्ट्रोड और उसके आयनों के मध्य उत्पन्न हुई रेडॉक्स अभिक्रिया के कारण उत्पन्न विभव क्या कहलाता है? तो अगर आपको याद हो तो हमने एक सेल पढ़ा है और सेल में एक इलेक्ट्रोड होता है और यहाँ पर क्या होता है, सॉल्यूशन होता है। ये सॉल्यूशन होता है, ये सॉल्यूशन किसका है, मेटल सॉल्यूशन, और ये मेटल की रॉड है।
क्वेश्चन है what is the potential grade grade generated due to the redox reaction between the electrode and its ion of a metal called. तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है सॉल्यूशन आयन, आयनिक सॉल्यूशन, और ये जो हमारा इलेक्ट्रोड है, तो इनके बीच जो डिफरेंस होता है पोटेंशियल का, उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल याद रखेंगे, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होता है उसको हम हिंदी में बोलते हैं विद्युत विभव। तो विद्युत विभव होता है इलेक्ट्रोड और धातु आयनों के मध्य उत्पन्न विभव। नेक्स्ट है विभवांतर की इकाई क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस की यूनिट क्या है। तो पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस दोनों की यूनिट सेम होती है, वो होती है वोल्ट। हम उसको क्या लिखते हैं, वोल्ट। क्वेश्चन नंबर इलेवन है सेल स्थिरांक का फार्मूला राइट करना है, formula of cell constant and तो सेल स्थिरांक जो है उसका अगर फार्मूले की बात करें, सेल स्थिरांक क्या होता है, व्हाट इज सेल कांस्टेंट। तो एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जो होता है उसमें टू इलेक्ट्रोड होते हैं, इलेक्ट्रोड जो होते हैं उनके बीच में जो लेंथ होती है, जो डिस्टेंस होती है, उसको हम डिनोट करते हैं एल से, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो होता है उसको हम डिनोट करते हैं ए से। इलेक्ट्रोड का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना होता है, ए, तो इसको हम डिनोट करते हैं ए से, और लेंथ जो होती है या <clears throat> डिस्टेंस जो होती है इलेक्ट्रोड के बीच का वो होता है एल। तो सेल कांस्टेंट होता है एल बाय ए और it is denoted by G R G star. हम इसको जी आर जी स्टार से डिनोट करेंगे और G star is equal to L by A होता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है, आप इसको याद रख सकते हैं आसानी से। इसकी यूनिट पूछी जाती है, तो सेल कांस्टेंट की यूनिट अगर हम बात करें तो लेंथ को हम डिनोट करते हैं सेंटीमीटर में, और इसके लिए एरिया के लिए हम यूज़ करेंगे सेंटीमीटर स्क्वायर। ये इससे कैंसिल हो जाएगा तो one by centimetre are centimetre inverse. अगर आप पुराने पेपर देखेंगे तो उसमें बहुत बारी क्वेश्चन आया है, what is the unit of cell constant, cell स्थिरांक की इकाई क्या है। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है cell that can be recharge are called, पुनः आवेशित करने योग्य सेल क्या होता है। तो हमारे पास टू टाइप के सेल होते हैं, one is primary and other one is secondary. Primary cell जो है यूज एंड थ्रो होता है, मतलब इसका यूज़ करेंगे और उसको हम फेंक सकते हैं, मतलब वो रिचार्जेबल नहीं होता। लेकिन सेकेंडरी सेल जो होता है उसको हम रिचार्ज कर सकते हैं। तो उन्हीं की बात कर रहा है कि कौन सा रिचार्जेबल सेल होता है, तो it is a secondary cell. द्वितीयक सेल जो होते हैं उसको हम फिर से आवेशित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तुल्यांकी चालकता की इकाई बताइए। तो जो यूनिट है वो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की यूनिट हमको फाइंड करना है। Give the unit of equivalent conductivity. अब अगर हम रियल फार्मूला देखें तो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी का रियल फार्मूला होता है K into volume divide by normality, और नॉर्मलिटी नहीं आता।
K into V by number of gram equivalent, ये आता है नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट। अगर यहाँ से हम यूनिट फाइंड करें तो के की यूनिट होती है ohm inverse centimetre inverse. Volume जो होता है उसकी यूनिट होगी centimetre to the power three cubic centimetre and इसकी होगी ग्राम इक्विवेलेंट, ग्राम इक्यू। अब अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो यूनिट हो जाएगी ओम इनवर्स सेंटीमीटर स्क्वायर, यहाँ पावर थ्री है, यहाँ वन है, थ्री माइनस वन टू होगी, और ये अगर हम इसको ऊपर राइट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा gram equivalent to the power minus one, ohm inverse centimetre square gram equivalent to the power minus one. अगर हम ग्राम तुल्यांकी चालकता की बात करें तो हमारी जो विशिष्ट चालकता है उसकी यूनिट होती है स्पेसिफिक कंडक्टिविटी की ohm inverse centimetre inverse, volume की होती है ओम क्यूब, और ये नीचे नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट तो उसकी ग्राम इक्विवेलेंट होती है। तो सॉल्व करेंगे तो ohm inverse centimetre square gram equivalent minus one होगी यूनिट ऑफ इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, तुल्यांकी चालकता की इकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फोर्टीन नंबर का मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। जंग का रासायनिक सूत्र लिखिए, write the chemical formula of rust. तो रस्ट जो होता है उसका फार्मूला होता है F E two O three dot X H two O. It is called hydrated ferric oxide, F E two O three dot X H two O. ये भी आपको याद रखना है, बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, एमपी बोर्ड की ट्वेल्थ की एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम। क्वेश्चन है, किसी सेल के विद्युत वाहक बल और साम्य स्थिरांक में क्या संबंध होता है। विद्युत वाहक बल की अगर हम बात करें तो विद्युत वाहक बल क्या होता है, ईएमएफ। तो write the relation between electromotive force मतलब EMF and equilibrium constant. Equilibrium constant तो अगर आपको फार्मूला याद है तो ई इज इक्वल टू होता है E, EMF is equal to होता है E naught cell minus R T by N F, और यहाँ आ जाता है लॉग और यहाँ कैसी बेस ई पर। ठीक है, अगर ईएमएफ की बात करें तो इक्विलिब्रियम पर ये ई नॉट की वैल्यू जीरो हो जाती है और ई नॉट की वैल्यू जीरो हो जाती है तो ये इक्वल हो जाएगा, इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी तो E naught is equal to हो जाएगा R T by N F log K. तो ये इनके बीच रिलेशन होता है, इसको आप कट कर देंगे क्योंकि EMF of cell equilibrium पर जीरो होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, वह अभिक्रिया क्या कहलाएगी जिसमें ऑक्सीकरण अपचयन एक साथ होता है। What will be called the reaction in which oxidation and reduction takes place simultaneously. जहाँ ऑक्सीडेशन रिडक्शन एक साथ हो रहा है, साइमल्टेनियसली हो रहा है, ऐसे रिएक्शन को हम बोलते हैं रेडॉक्स रिएक्शन।
और रेडॉक्स, रेड मतलब रिडक्शन, ऑक्स मतलब ऑक्सीडेशन, तो रिडक्शन ऑक्सीडेशन अगर साथ होता है तो रिएक्शन होती है रेडॉक्स रिएक्शन। वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण अपचयन दोनों एक साथ होता है रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 17 है, ताप बढ़ाने पर विद्युत अपघटनी चालकता में वृद्धि होती है। तो does the electric conductivity increase on increasing the temperature, क्या ताप बढ़ाने पर विद्युत अपघटनी चालकता में वृद्धि होती है? तो इसका आंसर है हाँ। आपसे क्वेश्चन पूछा है एक शब्द में, क्या ताप बढ़ाने से विद्युत अपघटनी चालकता बढ़ती है? हमारा आंसर होगा यस, हाँ, वृद्धि होती है। नेक्स्ट 18 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है what is the device that convert electrical energy into chemical energy. Electrical energy को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दे। तो ये क्वेश्चन मैंने रिपीट किया है, अभी रिपीट हुआ था। It is called electrolytic cell, it is called electrolytic cell. Electrolytic cell होता है और इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है केमिकल एनर्जी में। विद्युत रासायनिक सेल, सॉरी विद्युत अपघटनी सेल होता है जिसमें विद्युत अपघटनी सेल में विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानक अवस्था में सेल में विद्युत अपघट्य की सांद्रता कितनी होती है? मानक अवस्था, what is the concentration of electrolytic in the cell in standard condition. तो स्टैंडर्ड कंडीशन में हमने एस एच ई पढ़ा था, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, और वहाँ पर हमने देखा था कि जो कंसंट्रेशन होता है वो कितना होता है, 1 मोलर। एस एच ई में वही पूछ रहा है कि स्टैंडर्ड कंडीशन में सेल में कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट कितना होना चाहिए, तो 1 मोलर होना चाहिए। इसके साथ टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए और जो प्रेशर है वो 1 ए टी एम के इक्वल होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 20 है, वह अभिक्रिया क्या कहलाएगी जिसमें ऑक्सीकरण अपचयन साथ होता है? हम डिस्कस कर चुके, रेडॉक्स रिएक्शन कहलाती है, जहाँ oxidation reduction simultaneously takes place होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है ये, आईएमपी क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन? सेल की ईएमएफ को किसके द्वारा नापा जाता है? ठीक है, by what is the EMF of the cell measured. तो किसके थ्रू सेल का ईएमएफ मेजर किया जाता है? ये आपने फिजिक्स में भी पढ़ा है कि सेल का जो ईएमएफ मेजर करने का इक्विपमेंट होता है वो होता है पोटेंशियोमीटर, हिंदी में जिसे कहा जाता है विभव मापी। तो विभव मापी की सहायता से पोटेंशियोमीटर के थ्रू हम क्या फाइंड कर सकते हैं, सेल का ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। ये याद रखना, वहाँ भी 12th physics और chemistry दोनों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 22 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है the formula of chemical, chemically formula of rust और रासायनिक सूत्र क्या है। तो ये भी हम बात कर चुके हैं कि F E two O three dot X H two O.
ये हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड। मेरा एक एम है कि क्वेश्चन रिपीट होने का, जो क्वेश्चन ज़्यादा बार पूछा जाता है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो अगर दो या तीन बार आ भी गया तो उससे कोई हमको लॉस नहीं है, वो आपको याद रहेगा, ज़्यादा टाइम तक याद रहेगा। तो F E two O three dot X H two O को हम क्या बोलते हैं, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड। और ये है जंग का रासायनिक सूत्र, <clears throat> ये है chemical formula of rust. Next question है, लोहे पर चादर जस्ते की परत चढ़ाना क्या कहलाता है? लोहे की चादर पर जस्ते की परत चढ़ाना, what is the process of applying a layer of zinc on the iron sheet. Iron sheet के ऊपर अगर हम जिंक की लेयर कोटिंग करते हैं तो उस प्रोसेस को बोलते हैं galvanisation. It is called galvanisation. तो गैल्वेनाइजेशन के थ्रू हम क्या करते हैं, जो आयरन है, आयरन को रस्ट से बचाने के लिए उसके ऊपर जिंक की कोटिंग की जाती है। तो जिंक की कोटिंग करना, जिंक की परत चढ़ाना गैल्वेनीकरण कहलाता है हिंदी में। क्वेश्चन नंबर 24 है, आयनों के विलायक योजन से चालकता अधिक होती है या कम? In the conductivity more or less due to solvent addition of ion. तो हमने पढ़ा है कंडक्टिविटी के लिए कि अगर सॉल्वेशन होता है, मतलब आयन सॉल्वेंट के साथ अगर बॉन्डिंग करते हैं तो जो कंडक्टिविटी है वो डिक्रीज हो जाती है। तो यहाँ पर हमारे से जो पूछा है कि जो हमारी कंडक्टिविटी है वो डिक्रीज होगी या इंक्रीज होगी, तो हमारा आंसर होगा कि सॉल्वेशन होने से कंडक्टिविटी डिक्रीज होती है। इंटर आयनिक अट्रैक्शन से डिक्रीज होती है, विस्कोसिटी से डिक्रीज होती है, बस एक टेम्परेचर है जो हमारा कंडक्टिविटी को क्या करता है, इंक्रीज करता है। अंतर आयनिक आकर्षण से कम होती है चालकता, दूसरा ये विलायकीकरण से कम होती है, तीसरा श्यानता बढ़ने से कम होती है, और जो चौथा कारक है वो है ताप। वो ताप अकेला कारक है जो सांद्रता ये अपनी चालकता को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। तो टेम्परेचर इंक्रीज करता है और ये सॉल्वेशन क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। अब नेक्स्ट टाइप का हमारे पास क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ठीक है, हम <clears throat> फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं इसका। एसिटिक अम्ल एक डैश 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 विद्युत अपघट्य है। Acetic acid is a dash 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 electrolyte. Acetic acid का फार्मूला होता है C H three C O O H, और ये क्या है, ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है। क्या है, वीक इलेक्ट्रोलाइट, मतलब दुर्बल विद्युत अपघट्य। ये दुर्बल विद्युत अपघट्य है, ये एक टाइप का वीक इलेक्ट्रोलाइट है। याद रखेंगे एसिटिक एसिड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड दोनों वीक इलेक्ट्रोलाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप बढ़ाने पर विद्युत अपघट्य की चालकता। अभी बताया मैंने थोड़ी देर पहले कि अगर हम टेम्परेचर राइज करते हैं, on rising the temperature the conductivity of an electrolyte become increase, तो इंक्रीज हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, तनुता बढ़ाने पर विलयन की विशिष्ट चालकता का मान डैश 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 होता है। On increasing the dilution the value of specific conductivity of the solution become. अब स्पेसिफिक कंडक्टिविटी की जो स्पेसिफिक कंडक्टिविटी जो है वो डाइल्यूशन से किस तरह इफेक्ट होती है वो देखते हैं हम। अगर हमारे पास एक सॉल्यूशन है वो वन एम एल या वन क्यूबिक सेंटीमीटर रखता है, उसका वॉल्यूम वन क्यूबिक सेंटीमीटर है, ठीक है। इसमें अगर नंबर ऑफ आयंस कुछ भी हम बोल देते हैं, एजम्पशन ले लेते हैं, हंड्रेड है, तो ये हंड्रेड आयंस की कंडक्टिविटी होती है स्पेसिफिक कंडक्टिविटी के। अब हम अगर इसको डाइल्यूट करते हैं, वन एम एल सॉल्यूशन और ऐड कर देते हैं, तो वन एम एल मतलब वन क्यूबिक सेंटीमीटर, तो अब टोटल वॉल्यूम हो गया टू क्यूबिक सेंटीमीटर। लेकिन जो आयन है वो अभी भी कितने रहेंगे, हंड्रेड। तो वन क्यूबिक सेंटीमीटर सॉल्यूशन में अब केवल कितने आयन प्रेजेंट होंगे, फिफ्टी आयंस। तो अगर डाइल्यूट करते हैं तो आयंस का नंबर तो सेम रहेगा, लेकिन वन क्यूबिक सेंटीमीटर में नंबर ऑफ आयंस डिक्रीज हो जाएँगे, और डिक्रीज होंगे तो हम बोल सकते हैं कि ये जो डाइल्यूशन है इसके साथ स्पेसिफिक कंडक्टिविटी क्या होती है बेटा, डिक्रीज होती है। तो अगर तनुता बढ़ती है तो विशिष्ट चालकता कम हो जाती है, क्योंकि हर एक एम एल एक घन सेंटीमीटर, सॉरी एक क्यूबिक सेंटीमीटर, क्यूबिक आएगा, एक क्यूबिक सेंटीमीटर में उपस्थित आयनों की संख्या क्या हो जाती है, कम हो जाती है। याद रखेंगे तनुता बढ़ने से, डाइल्यूशन से स्पेसिफिक कंडक्टिविटी डिक्रीज होती है, याद रखना, लेकिन मोलर और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी इंक्रीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयन का आकार बड़ा होने से डैश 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 घट जाता है। डैश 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 मतलब कंडक्टिविटी घट जाएगी। लिखा है as the size of ion increases the decrease, तो अगर आयन का साइज इंक्रीज होगा तो हमारी जो कंडक्टिविटी है डिक्रीज हो जाएगी। याद रखेंगे, क्योंकि भारी भरकम आदमी जो है वो तेजी से दौड़ नहीं सकता, लेकिन अगर हल्का फुल्का आदमी है तो वो तेजी से दौड़ लेगा। उसका रनिंग आप, आपने देखा है कि एक मोटा आदमी ले लिया, एक दुबला आदमी ले लिया, तो दोनों में कौन तेज दौड़ेगा, दुबला पतला आदमी तेज दौड़ेगा। तो यहाँ भी वही है कि अगर आयन का साइज बड़ा है, आयन का साइज इंक्रीज करेंगे तो उसकी जो कंडक्टिविटी है वो डिक्रीज हो जाएगी। Next question, unit of resistivity is, प्रतिरोधकता की क्या इकाई? प्रतिरोधकता हम किसको बोलते हैं? What is प्रतिरोधकता? रो को कहा जाता है, और रो की यूनिट क्या होती है? Ohm into centimetre. Specific resistance और रेजिस्टिविटी की यूनिट होती है ओम इंटू सेंटीमीटर। आपने फिजिक्स में अगर ये पढ़ा हो तो ओम इंटू वहाँ मीटर यूज करते हैं और यहाँ पर यूज करते हैं ओम इंटू सेंटीमीटर। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिजिक्स में भी पूछा जाता है, chemistry में भी आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, बनता है क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राइमरी सेल को पुनः, अगर प्राइमरी सेल है तो प्राइमरी सेल जो है वो रिचार्ज नहीं होता। हम यहाँ पर आएगा कि recharge primary cell can not be done, तो recharge can not be done, पुनः आवेशित नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आएगा आवेशित और यहाँ आएगा रिचार्ज, हम इसको रिचार्ज नहीं कर सकते, याद रखेंगे रिचार्ज नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह युक्ति जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। उल्टा क्वेश्चन पूछ लिया, केमिकल एनर्जी को काय में करना है, विद्युत ऊर्जा में। मतलब the device which convert chemical energy into electro electrical energy is called. तो ये आएगा, याद रखना, वहां पर जस्ट अपोजिट पूछा था, इलेक्ट्रिकल एनर्जी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही थी, वो है इलेक्ट्रोलिटिक सेल, और यह है electrochemical cell, it is called electrochemical cell, विद्युत रासायनिक सेल है बेटा, जो रासायनिक ऊर्जा को काय में बदलता है, विद्युत ऊर्जा में। हमारे घर में जो सेल होता है, घड़ी का सेल जो यूज करते हैं हम, उसमें केमिकल भरा है तो रासायनिक ऊर्जा है, केमिकल एनर्जी है, वो कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, तो उससे इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा की वह मात्रा जो किसी पदार्थ का एक ग्राम तुल्यांक उत्पन्न करती है, डैश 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 कहलाती है। The amount of electric current that produce one gram equivalent of a substance is called, तो इसका आंसर होगा वन फेराडे। ये वन फेराडे की डेफिनेशन है। अगर हम वन फेराडे चार्ज को किसी इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन में फ्लो करते हैं तो जो सब्सटेंट डिपॉजिट होता है वो कितना होता है, वन ग्राम इक्विवेलेंट के इक्वल। तो ये फेराडे होता है, वन फेराडे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धात्विक चालन में डैश डैश गुण अपरिवर्तित रहता है, तो ये आएगा रासायनिक गुण। रासायनिक गुण धात्विक चालक में नहीं पड़ बदलता। The dash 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 property remain unchange in the metallic conductor, तो मेटालिक कंडक्टर में केमिकल प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती है, केमिकल प्रॉपर्टी जो होती है वो अनचेंज होती है, ठीक है, जबकि इलेक्ट्रोलिटिक में केमिकल प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिरोध का व्युत्क्रम क्या होता है, रेसिप्रोकल का व्युत्क्रम। तो प्रतिरोध का व्युत्क्रम क्या होता है बेटा, चालकता होता है। इसी टाइप से हम इसको क्या बोलेंगे, कंडक्टिविटी होता है। प्रतिरोध का व्युत्क्रम क्या होता है, कंडक्टिविटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन, किसी चालक के एक घन सेंटीमीटर की चालकता को क्या कहेंगे? The conductivity of one cubic centimetre of a conductor is called specific conductivity, विशिष्ट चालकता कहते हैं। एक घन सेंटीमीटर चालक की चालकता को क्या बोलेंगे हम, विशिष्ट चालकता। अगर हमारे पास कोई सॉल्यूशन है, उसका वॉल्यूम है one cubic centimetre, then conductivity is called specific conductivity. Next question लेते हैं।
फेराडे, एक फेराडे विद्युत अपघट्य का मान खालिस्तान कुलाम होता है। Value of one farad electrode, one faraday electrode, one faraday electrode की वैल्यू कितनी होती है? तो वन फेराडे इलेक्ट्रोड की वैल्यू होती है nine six five double zero coulomb. याद रखना है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छपने वाला एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे पर जंग लगना एक डैश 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 एग्जाम्पल है, किसका एग्जाम्पल है? Rusting of iron is an example of, rusting of iron किसका एग्जाम्पल होता है? कोरोजन का होता है, संक्षारण का होता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि ये किसका उदाहरण है? संक्षारण का। और यहाँ क्या आ जाएगा? Corrosion. Rusting of iron corrosion का एग्जाम्पल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर, ये फोर्टीन नंबर का, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव कितना माना है? What is the potential of an standard hydrogen? ये भी एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है बेटा, ये अपने दिमाग में होना ही चाहिए, है ना। तो इसका आंसर आएगा zero volt, zero volt. S H E standard hydrogen electrode का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जीरो वोल्ट माना गया है और इसी के बेस पर अलग-अलग मेटल्स का, आयंस का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल फाइंड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर का, विशिष्ट चालकता की इकाई क्या होती है? स्पेसिफिक कंडक्टिविटी की unit ohm inverse centimetre inverse होती है स्पेसिफिक कंडक्टिविटी की। अभी रो आया था वो स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी थी और उसका ओम इंटू सेंटीमीटर था, और स्पेसिफिक कंडक्टिविटी की यूनिट क्या होगी? ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, मतलब विशिष्ट चालकता की इकाई होगी ohm inverse centimetre inverse. Next जो क्वेश्चन है, सेंटीमीटर इनवर्स किसकी इकाई है? तो अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया था, ये मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है। सेल कांस्टेंट, सेल स्थिरांक जो होता है उसका फार्मूला होता है एल बाय ए। एल है distance between electrode and A है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। और अगर हम यहाँ से यूनिट फाइंड करेंगे तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर स्क्वायर ये इससे कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा centimetre inverse. It is the unit of cell constant. तो centimetre inverse is the unit of cell constant. Next question है, मोस्ट टाइम भी है बेटा, इसको रट लेना। सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन की बात करते हैं। वे पदार्थ जो जलीय विलयन में अधिक आयनित होते हैं, those substance which ionize more in aqueous solution are called. Definition है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का आयनाइजेशन मोर होता है, मतलब बहुत ज़्यादा अमाउंट उनका क्या हो जाता है, आयनाइज हो जाता है। NaCl को अगर सॉल्यूशन में डिसॉल्व करते तो नियरली हंड्रेड परसेंट आयनाइज होता है, ninety percent, ninety five, ninety eight percent, that is called strong electrolyte. तो वे पदार्थ जो जलीय विलयन में बहुत अधिक आयनित होते, लगभग सौ प्रतिशत, उन्हें हम क्या बोलेंगे, प्रबल विद्युत अपघट्य। नेक्स्ट हमारा है चालकता का व्युत्क्रम क्या कहलाता है। अभी हमने देखा था रेजिस्टेंस प्रतिरोध का व्युत्क्रम, रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस, यहाँ है रेसिप्रोकल ऑफ कंडक्टिविटी, तो यहाँ आ जाएगा रेजिस्टेंस या प्रतिरोध, तो इसका आंसर होगा प्रतिरोध या रेजिस्टेंस। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 नंबर, लोहे पर जंग जिंक की परत चढ़ाने की क्रिया को क्या कहते हैं? मैंने उस टाइम भी बोला, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, याद रखेंगे। टू मार्क्स में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, what is galvanization, what is galvanization, गैल्वेनीकरण क्या है? तो लोहे पर जिंक की परत चढ़ाना। The process of coating iron with zinc is called. तो हमारे पास जो आयरन सीट है उसके ऊपर जिंक की लेयरिंग कोटिंग करना क्या होता है? गैल्वेनाइजेशन। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। सीसा संचायक सेल में विद्युत अपघट्य के रूप में किसका यूज किया जाता है? Dash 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 is used as an electrolyte in a lead storage cell. Lead storage cell में एनोड भी हम लेड का यूज करते हैं, कैथोड भी लेड का यूज करते हैं और इलेक्ट्रोलाइट के फॉर्म में हम यूज करते हैं एच टू एस ओ फोर। और ये H two S O four जो है उसका कंसंट्रेशन होना चाहिए नियरली थर्टी एट परसेंट। तो H two S O four use करते हैं लेड स्टोरेज बैटरी में, सीसा संचायक सेल में, और एच टू एस ओ फोर का प्रयोग हम विद्युत अपघट्य इलेक्ट्रोलाइट के रूप में करते हैं। नेक्स्ट, शुष्क सेल में कैथोड डैश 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 का बना होता है। तो कैथोड किसका बना होता है ये हमको बताना है। शुष्क सेल में, ड्राई सेल में कैथोड किसका बना होता है? तो अगर आपने ड्राई सेल का स्ट्रक्चर पढ़ा हो तो उसमें एक वेसल होता है, वो जिंक का होता है और वो जिंक जो है वो एनोड का काम करेगा, एनोड की तरह बिहेव करता है। तो एनोड तो हो गया जिंक का, और ग्रेफाइट की एक रॉड होती है जो किसकी तरह बिहेव करती है? कैथोड की तरह। तो ग्रेफाइट की रॉड, ग्रेफाइट मतलब कार्बन, ग्रेफाइट की जो रॉड है वो किसकी तरह बिहेव करेगी? कैथोड की तरह। तो हमारा यहाँ आंसर है शुष्क सेल में कैथोड ग्रेफाइट की छड़ होती है। और ये आज के हमारा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, आप इनको पढ़िए। अगर इसमें कोई किसी भी प्रकार का बेटा कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये आप तक इन्फॉर्मेशन अगले वीडियो की आती रहे। और इस <clears throat> जो हमारे वीडियो है उसको आप शेयर भी कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसको देख पाए और उनका फ़ायदा हो। मैं चाहता हूँ कि फिजिक्स CHEMISTRY में जो आपका 28 नंबर का जो वेटेज है वो आप पूरे मतलब एमपी के सब बच्चे सब ज़्यादा से ज़्यादा ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करें और फुल मार्किंग 28 अबाउट 28, 28 में से 28 लाने का प्रयास करें। थैंक यू, धन्यवाद।